देखिए जब आपका component निकालना हो तो क्या करते हैं उस वेक्टर के साथ उसका इनिट वेक्टर से पुराक्ट ले रहते हैं जैसे a.b का अब a और इसका इनिट वेक्टर से मल्टिप्लाई कर दीए अब देख सकते हैं पर यह आई और आई का कोफिशेंट यह जाएगा आपका देख सकते हैं आपर 1 होगा तो 2 इंट वन टू और 3 इंटू माइनस 1 माइनस 3 होगा तो यह जाएगा आपका माइनस 1 वाई डिखी सकते हैं तो जब भी अगर कंपोनेंट के लॉंग गवेक्टर लेना होता है इसके लॉंग रखेंगे बड़ा ही इंपोर्टेंट के टॉपिक है यह